प्रदेश में मतदान पूरा होने के बाद भी वहाँ का मामला ठंडे बस्ते में जाने का नाम नहीं ले रहा है और इसका सबसे बड़ा कारण है कि बीजेपी को अपनी हार अपने सामने नजर आ रही है। मतदान से पहले तक तो मामला मैनेज भी किया जा सकता था, मगर अब मतदान के बाद जिस तरह से ईवीएम को लूट लेने की होड़ मच रही है और कांग्रेस कार्यकर्ता इस मुद्दे को उठा रहे हैं, उसे देखकर मामला साफ है कि MP में ऊँट कांग्रेस की करवट बैठने जा रहा है। और ऐसे में अब गोदी मीडिया में काम करने वाले पत्रकार भी खुलकर ये बात कहने लगे हैं कि इस बार मध्य प्रदेश में बीजेपी की वापसी मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन सी होती जा रही है। तो अब गोदी मीडिया और उसमें काम करने वाले लोगों ने ही एक ऐसा Exit Poll दिया है जिसे सुनकर भाजपाइयों के होश उड़ जाएँगे, मोदी और शाह के पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और मध्य प्रदेश में भाजपा और शिवराज की हार नहीं बल्कि मोदी को नकार दिए जाने की पूरी कहानी सुनिए। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं khabar अड्डा और आपके साथ मैं हूँ सुंबुल ईरम। न्यूज़ 24 के पत्रकार राजीव रंजन ने मध्य प्रदेश को लेकर जो अपना विश्लेषण साझा किया है उसके हिसाब से बीजेपी के लिए 3 दिसंबर किसी प्रलय से कम नहीं होने जा रहा है। ग्राउंड का हाल बताते हुए राजीव कहते हैं कि बीजेपी ने जिन 7 सांसदों को विधायक की दौड़ में दौड़ाया है उनमें से 5 सांसदों की जीत पर काले बादल मंडरा रहे हैं, चाहे वो कैलाश विजयवर्गीय हो, नरेंद्र सिंह तोमर हो या इनके जैसे बीजेपी के 3-4 और कद्दावर नेता। जमीन का हाल बताते हुए वो कहते हैं कि बीजेपी के लिए जहाँ मध्य प्रदेश शुरू से ही नाक का सवाल था, तो वहीं सांसदों के इसमें कूद जाने से मामला और पेचीदा हो गया। बीजेपी नेताओं की जमीनी पकड़ का फायदा उठाना चाहती थी, लेकिन बेचैनी जो इस वक्त मतदान के बाद बीजेपी के अंदर है उसे देखकर यह लगता है कि बीजेपी नेताओं के पैरों तले जमीन ही खींच चुकी है। अब जब सांसदों की सीट का गणित ही बिगड़ा हुआ है तो यह बताने की जरूरत नहीं कि बीजेपी के बाकी प्रत्याशियों की हालत क्या होने जा रही है। कांग्रेस की रणनीति चूँकि इस बार काफी ध्यान से और क्षेत्रीय स्तर पर तैयार की गई थी, जो उसे इस चुनाव में फायदा दिलवाता दिखाई दे रहा है। वहीं बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व का पूरा प्लान ऑफ एक्शन दिल्ली में तैयार किया जाना बीजेपी को नुकसान पहुंचाएगा। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि बीजेपी का यह संदेश देने की कोशिश करना कि अगर बीजेपी जीतती है तो इन सांसदों में से भी कोई मुख्यमंत्री बन सकता है, ने भी जमीन पर बीजेपी को फायदा पहुँचाने की जगह उसका खेल बिगाड़ा ही, क्योंकि इन सांसदों को उतारने के लिए जिनके टिकट कटे वे तो बीजेपी के खिलाफ गए ही और साथ ही साथ एक कंफ्यूजन का माहौल भी बन गया। तो वहीं मुद्दों की बात की जाए जिसके दम पर बीजेपी पर कांग्रेस भारी पड़ी, तो वो रहा किसानों की कर्ज माफी का मुद्दा, इसके अलावा पुरानी पेंशन योजना का वादा और शिवराज सरकार की बेरोजगारी दूर करने की जो नाकामयाबी रही वो भी कांग्रेस का काम इस चुनाव में बना गई, क्योंकि ये वो मुद्दे रहे जो बीजेपी की लाडली बहना योजना पर कहीं अधिक भारी पड़ा।
भले आंकड़े साफ तीन दिसंबर को होंगे, लेकिन उसके पहले के Exit Poll में बीजेपी कम से कम मध्य प्रदेश में एग्जिट करती हुई जरूर नजर आ रही है। राजीव रंजन की माने तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है। कांग्रेस को 118 से 130 या उससे ज्यादा सीटें मिलती नजर आ रही हैं, जिसका मतलब है कि इस बार भाजपा किसी भी तरह का खरीद फरोख्त करना तो दूर, इसके बारे में सोच भी नहीं सकती है। जबकि भाजपा मध्य प्रदेश के खेल में बुरी तरह से फंस गई है, क्योंकि इन पांच राज्यों का चुनाव मोदी अपने चेहरे पर लड़ रहे हैं और Exit Poll के आंकड़े बता रहे हैं कि मोदी को जनता ने नकार दिया है। आपको याद होगा, कर्नाटक में भाजपा की हार के बाद आरएसएस ने खुलकर कह दिया था कि सिर्फ मोदी के चेहरे पर चुनाव नहीं जीता जा सकता है, जिसका मतलब था कि अब मोदी के दुखड़े और मुखड़े पर वोट नहीं पड़ने वाला है। आरएसएस की इसी बात को गलत साबित करने के लिए इन पांच राज्यों का चुनाव मोदी अपने चेहरे पर लड़ रहे हैं, लेकिन आंकड़े उस चेहरे को नकार रहा है। तो बीजेपी की MP में लगभग तय हो चुकी विदाई पर क्या है आपकी राय, हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर साझा कीजिए। और हमारी फ्री जर्नलिज्म को आपके सपोर्ट की जरूरत है और वो तभी होगा जब आप जितना ज्यादा ज्वाइन के बटन का इस्तेमाल कर हमारे मेंबर बनेंगे और इससे हमारी हौसला अफजाई करेंगे। साथ ही अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो khabar अड्डा को फॉलो कर लीजिए।